असलाम अलेकम वीवर्स आज मैं आपको बताऊंगा कि शेंक वेफिटर में अगर कोई अलारम आता है तो इसको कैसे चेक करते हैं यह इस इंटीकॉंड प्लस का कंट्रोलर है और इससे पहले ही मैंने दो वीडियो इसका बना के बनाया हुए इसको करने के लिए तो अभी यह देखें यह जो इंटीकेशन ब्लिंग कर रहा है और फाल्ट में है और यह क्या फाल्ट आ रहा है वो कैसे देखना है वह मैं आपके सामने इसको चेक करके दिखाऊंगा इसका डिस्क्रेक्शन देखने के लिए एक बार आपने यह दबे वाला नचांद जो है दो वाला इसको प्रेस करना है एक बार इसको प्रेस करेंगे और एक बार इंटर प्रेस करेंगे तो यह आ रहा है लोडसल इंपुट मैक्स इसका मतल्ड लोडसल के उपर जो वेट है वह ज्यादा है इसके लिए यह अलारम आ रहा है तो वापस आएंगे और देखते है कितना लोडसल है कितना वेट गया है इसका कैपसिटी लोडसल का इसके लोडसल के रहा है तो गया तो में वेट जैदा गया इसके लिए ये लारम आ रहा है है कि अब उपाट करते हैं इसको इसको डिसेट करते हैं यह जो प्रैंड ऐसे इसका अलारम देखते हैं कैसे वार्ट और इसको सेक्ट क्लिए क्लिए अगर उस्के जाएगा तो लोडसल मैक्स का अलारम आएगे इसमें प्रोग्रामिंग में जाकर रीड परामिटर रीड परामिटर में जाकर जाएंगे अपन रेटेड़ डेटा क्यालिप्रेशिट डेटा क्यालिप्रेशिट डेटा में क्यालिप्रेशिट डेटा में यह लोट इंट केपासि batery 226.86 kg से ज्यादा जाएगा तो लोट सल मेक्स का वेड जिवाल अलारम आएगा ऑके तो विवर्द यह देखते हैं इसका η केपासिटी अबाइज का अन्हों कीकितना है और इससे ज्यादा जैएगा तो लोट सल मैक्स का अलारम आएगा तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो थैंक्स फर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में खुदा आफिस